पक्लोस है! ये क्या चपलचोर? चपलचोर, पक्लोस है! चपलचोर, पक्लोस है! ये क्या चपलचोर? सौरी जीचे, बंजा डीचे! देदे, उपरवाले के नाम पे देदे! चपलचोर, पक्लोस है! पुरे शहर में चपल चोरी आटे मिमि क्री यी क्या कर रहे हो हम मीमिक्री किंग और आजकल हमरे गोले पे चपल चोरी बहुत हो रही है हाँ गोला मतलब इंग ओर धरती भाई अरे इका हमरा चपल चोरी हुई गवा बंदूखनी जी, आप कच्छु करती क्यों नहीं, चपल बिना जिंदगी याने जैसे जल बिन मचली हुई गए हैं मेरी तो महंगी सैंडल थी, अब तो देखो, मेरे नाजूख पैरों में न चाले पड़ गए हैं हाँ, इक गोला के लोगों के पैरों में चपल नाहीं, सिरफ छाले हैं इब वो चपल चोर बंदूखनी की लाच से बचना पाएगा बंदूखनी जी, आपके पैरों में भी छाले पड़ेंगे रबावडा हो गया के, मेरे पैरों में क्यों है, ओए मेरे जूते इलो, इहां तो पुलीस के ही जूते चोरी है, तो आम आदमी का करें, हाँ अड़े बंदूखनी जी, ये चपल चोर ने तो मेरे चपल की दुकान से दो बॉक चपल चोरी कर लिये नी ऐसे में दंदा तो मंदा हो जाएगा अच्छा, मतलब चोर सिर्फ पुरानी नहीं, नई चपल भी चुरा हो रहा है सेड़ जी, आप चिंताना करो, आपको पूरा पुलीस प्रोटेक्शन देंगे आप पूरे शहर के लिए नई चपले ला दो, तब तक हम इस चोर का बंदो बस करते हैं क्यों हो भाई चाचा, हाप तीचा ओ भाई साब, अभी तो सौ रुपे की चपल थी, अभी हजार रुपे खोजी अंकल आपको इस बार जूते बनाने होंगे अरे भती जे क्या बात कर रहे हो, मैं जूते बनाओ, हाँ खोजी अंकल, क्योंकि यह स्पेशल जूते होंगे यह तो चाचा भतीजा है, इनसे बच के रहना होगा, या फिर इनहे भी अपने लपेटे में लेना होगा साथियों, मैं कोमल सिंग हूँ, प्रोड्यूसर, और यह मेरे डिरेक्टर मिस्टर के एस हम यहाँ एक फिल्म की शूटिंग करने आए हैं, और नए टैलेंट को चांस दे रहे हैं किसी को एक्टिंग करनी हो, तो हमें कॉंटेंग करें मैं एक्टिंग करूंगा, मैं एवन डिटेक्टिव जैंसी में जसूस हूँ, और जसूस से बड़िया एक्टर कोई नहीं हो सकता क्या है, हमें अलाग अलाग गैटप में अपरादियों को पखड़ना जो पड़ता है भाईया, आपका सिलेक्शन तो हो गया, आप हमारी फिल्म में जसूस का रोल करेंगे पले-पले, पले-पले हमारे ढबे में आपका स्वागत है सर, आपको जो चाहिए वो मिलेगा, क्या खाना पसंद करेंगे आप ओई डिरेक्टर सर जी, ये फंटूश नगरका सबसे बढ़िया एक्टर है एक बार जो मैंने मेनू सेट कर दिया, तो फिर मैं अपने आपके भी ही सुनता कंट्रोल, कंट्रोल हो गया सिलेक्शन, इनका भी सिलेक्शन हो गया क्या एक्टिंग की है, आप भी कल सुबह दस बजे हाइवे पे मिलना आप हमारी फिल्म के हीरो है हीरो फोटो वाले खूकार्स इंके आई ब्रॉज एकदम इस डिरेक्टर जैसी लग रही है जैसे ही यह लोग वैन को रोक के गार्ड्स के साथ मार पीट करेंगे हम हीरो का पार्सल निकालके यहां से नौ दो ग्यारा हो जाएंगे ही तब तक अपना गुस्सा कंट्रोल में रखना हां, ओके, कोशिश करूँगा, कोशिश करूँगा अच्छा, अब मैं आप लोगों को सीन बताता हूँ सीन तो सुन लेंगे, पहले यह बताओ, मेरी हिरोईन कौन है मिमिकरी भाव आपके हिरोईन पस आती ही होगी पावडी बूज भैस की पूज कुछ बोल लेगा भी या शूटिंगी करता रहेगा जब तक मुझ ना खोले अच्छा है और मुझ खोल दिया तो बहुत बहुत अच्छा है फिल्म हिट है भई, हिट है फिल्म का आ, इसमें देखता हूँ अपना जी क्या है खिल्म केट क्या हूँ मैं थे और के युल क्ला जीर देखते प्लोड़ कें अच्छा है क्लाई क्लाई वेड़की क्लाई पावणी पूज, भैस की पूज, यो के धमा चौकणी मचा रखी से? ओए भल्ले, यो ओफिस को दोबी गाट क्यों मना रखा है? मैं तो सिर्फ सोने का सिक्का ढून रहा था, जो लाला जोलुराम के सफाचट साबुन में मिलने वाला था. उसके दुकान से पूरे पाथ सो साबुन खरीदे मैंने, और सो तो घिस भी डाले, पर सिक्के का कोई पता नहीं. ओबला अंकल, कोई सोने का सिक्का नहीं मिलने वाला. लाला जोलुराम अकसर ऐसे नालच देकर लोगों को चीज़े बेशता रहता है, और आज तक किसी को कुछ नहीं मिला. क्या? मैं लुट गया, मैं परबाद हो गया. अब इन चार सो साबुन का क्या करूँ? अब बहादूर, तु पंक्खे पे लड़के कौन सी हवा खा रहास है? है, नीच उतर, चल नीच उतर, इस लाला जोलुराम ने जेल की हवा खिलाते हैं. अब भी लो, मैडम जी. ओ, बनूगणी जी, लाला जोलुराम को पखड़ने का काम आपका, पर उतसे पहले लाला जोलुराम से पला जी के पैसे वापस लाने का कम हमारा. मैं कुछ जादा तो नी बोल गया ना, पती जे. अब बोली दिया है, तो घर लेंगे, चाचु. हम लंडन का बिजनसमैन, टोड़ी गबराट हो रही है, यार. हम लंडन का बिजनसमैन, टोड़ी गौंसालवेश. लंडन में ना मिले, हैसा कोई चीज ही नाई. लंडन के बिजनसमैन. चाची जी, आपकी चूड़ीों में ये छेट की कोई नई डिजाइन है क्या? इस चेन, आरे, ये क्या हो गया, मेरे सोने की चूड़ीों को किसकी नजर लग गई, हाई हाई. सोने का ये चेन गिर गया, आरे, मैं लुट गया, हाई हाई, मेरे कान के चल्ले टूट गई. क्या, ओए पम्मी, ये तुने क्या कर दिया, सोना क्या पेड़ पे उंता है? ये तो अजीब मुसीबत हो गई है, पहले गिरा छला, फिर गिरा पला, हाई हाई, किसी को पतारा मत, जाओ जाओ. ये सारे सेवर ना उस गरीब जुएलर के यां से खरीद देते हैं, और देखो जी, उसने तो ना हमें ही गरीब बना दिया, हाई हाई. कोई पोलिस को बुलाओ. ये क्या? अरे, ये अमारे मैडम जी का स्टाइल है. रक्कॉन केता है पुलिस टेम पर नी आती? लो आगी पुलिस, के बात हो गई? सारे गा गरीब ज्वेलर्स नहीं हम सब को नकली सोना बेचा. कानून के हाथ और बंदूकनी के लाट से कोई ना बन सके है. उस गरीब जोहरी को ऐसी लात मारूँगी कि सोना भूल जाएगा. रुके बंदूकनी जी, मुझे नहीं लगता कि ये गरीब जोहरी ने किया होगा. आप तीनों काफी टाइम से ये सोना पहन रहे हो, है ना? और आज अचानक से ये एक साथ तूटने लगा. जरूर आज ही के दिन कुछ हुआ है. कोई शीला याद कर, और कुछ तो हुआ होगा आज. याद आया जी, आज सुबना चमकु चमाट ने चोड़िया पॉलिश के थे. और हाँ, मेरा भी सोना चमकाया था. अमर भी. इसी चमकु चमाट ने पॉलिश के बहाने आप सब का सोना चुराया है. इभी ये चमकु चमाट खाएगा मेरी लाद, पर उसे ढूंडेंगे कैसे? ढूंडने के जरूरत ही नहीं पड़ेगी, बंदुखनी जी. वो खुद चलके हमारे पास आएगा. जो सोना चमकु चमाट ने चुराया है, उससे बेचने वो जरूर आएगा. चाची जी की चूडियों पर अब भी चमकु चमाट का केमिकल लगा होगा. खुजी अंकल, क्या आपको यासा केमिकल बना सकते हैं, जो चमकु के चुराय हुए सोने को पहचान सके? जो चमकु के चुराय हुए सोने पर किर सही निला हो जाएगा. वे अब तो जो और पकड़ा ही जाएगा.